आप कह रहे हैं कि थर्ड और फोर्थ ग्रेड का नौकरी में जगह अगर बाहरी भाषाओं को आप दे देंगे जगह तो इन यहाँ के लोगों के साथ अन्याय होगा। आपके राजनीतिक प्रतिद्वंदी ने कहा है कि हम ना सिर्फ इस मुद्दे पर पार्टी छोड़ देंगे, अमित महतो ने, आपके जहाँ से सुप्रीमो विधायक हैं वहाँ से वो पूर्व विधायक हैं, तो क्या आपको भी नहीं लगता कि आजसू को भी उस कड़ा तेवर को अपनाना चाहिए?
देखिए, ये जो उनका स्टेटमेंट आया है ये एक तरह का ड्रामा है।
अमित महतो क्या ड्रामा करेंगे, वो तो इस्तीफा देने की बात कह रहे हैं।
इसलिए कह रहे ड्रामा है क्योंकि उनका जो मुखिया है वो खुद जो बोल रहा है वो खुद कर नहीं रहा है।
आजसू किस अधिकार से ट्रकों का कागज पत्तर चेक करना चाहती है, कोयला डिपो में जाके छापा मारना चाहती है? कोई तो आदर्श प्रस्तुत करेंगे ना कि अराजकता की स्थिति उत्पन्न करेंगे। कल हर कोई रोड पर खड़ा हो जाएगा और गाड़ी का कागज पत्तर चेक करेगा, बोले ऐसे राज चलता है, ऐसे शासन चलता है। जब बीजेपी के साथ इस राज्य में सरकार में थे और आप विरोध भी दर्ज कर रहे थे तो आप कहते कि नहीं, अगर आजसू की बात नहीं मानी जाएगी तो हम चले।
पहला पहला बात कि हम रणछोड़ नहीं है, हम रणभूमि में लड़ करके भले बलि चढ़ जाए लेकिन रण छोड़ करके भागने वाले नहीं।
jharkhand सरकार ने यहाँ के स्थानीय भाषाओं के अलावा क्षेत्रीय भाषा के तौर पे अंगिका, मगही, भोजपुरी, बंगला, उड़िया इस तरीके की कई भाषाओं को माना है कि जिला हर जिला में अलग-अलग बोली जाती है। आजसू का इस बात पर विरोध है। आजसू कह रही है कि सरकार अपने मुद्दों से पलायन कर रही है, जो वादा करके आई थी कि खतियान आधारित niyojan niti बनाएंगे, अब वो 10वीं और 12वीं तक में क्यों सिमट कर रही गई है। हमारे साथ आजसू के केंद्रीय प्रवक्ता हैं देवशरण भगत। भगत जी, आप बताइए, इतने लंबे दिनों से आंदोलन चल रहा है, सवाल तो आप पे भी उठेगा कि आजसू अब क्यों कह रही है कि हम आंदोलन करेंगे, पुतला दहन करेंगे? क्या आपको लग रहा है कि कोई आपसे ये मुद्दा छीन रहा है?
देखिए, हम अपनी तरफ से कुछ बात नहीं कह रहे हैं, जो बात वो लोग कहे हैं वो नहीं कर रहे हैं उसको याद दिला रहे हैं। उन लोगों ने पहले जो कहा, स्थानीय नीति में जो बात कही थी, और जब आए सत्ता में उसके बाद इतना दिन के बाद जो आए तो मैट्रिक का सर्टिफिकेट निकला। तो भाई स्वाभाविक रूप से स्थानीय जो लोग jharkhand के लिए लड़े हैं उनके अंदर में आक्रोश होगा। जो नियोजन लेने के लिए जो आधार बनाया गया, जो भाषा, उसमें उसमें jharkhand के जो मूल भाषाएं हैं, जो jharkhand का उद्गम है, उन भाषाओं के जगह पे दूसरी भाषाओं को भी क्षेत्रीय भाषा का दर्जा दिया गया। तो इसे स्वाभाविक रूप से इन्हें लगेगा कि मेरा हक भी वहाँ से भी झाड़ू मारने वाला जगह से भी छिना ना जाए।
आप कह रहे हैं कि थर्ड और फोर्थ ग्रेड का नौकरी में जगह अगर बाहरी भाषाओं को आप दे देंगे जगह तो इन यहाँ के लोगों के साथ अन्याय होगा।
आपके राजनीतिक प्रतिद्वंदी ने कहा है कि हम ना सिर्फ इस मुद्दे पर पार्टी छोड़ देंगे, अमित महतो ने, आपके जहां से सुप्रीमो विधायक हैं वहां से वो पूर्व विधायक हैं, तो क्या आपको भी नहीं लगता कि आजसू को भी उस कड़ा तेवर को अपनाना चाहिए? वो कह रहे हैं कि अब हर लोगों का विरोध होगा जो झारखंडी भावनाओं के खिलाफ हमारे रहेंगे, चाहे वो कांग्रेस का हो, जेएमएम का हो या किसी भी दल का हो। तो आजसू भी ये कहेगी।
देखिए, ये जो उनका स्टेटमेंट आया है ये एक तरह का ड्रामा है।
अमित महतो क्या ड्रामा करेंगे, वो तो इस्तीफा देने की बात कह रहे हैं।
इसलिए कह रहे ड्रामा है क्योंकि उनका जो मुखिया है वो खुद जो बोल रहा है वो खुद कर नहीं रहा है। वो जो जो बोला वो तो किया नहीं। नियुक्ति का प्रक्रिया ही अभी चल रहा है और प्रक्रिया का जो आधार बना रहे हैं वो भी jharkhand के हित के लिए नहीं बल्कि jharkhand आंदोलन के मूल्य के खिलाफ बना रहे हैं।
तो आजसू इसको लेकर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर देती है, कुछ कर देती है, लेकिन आपकी मित्रता किससे निभाते हैं आप? बीजेपी से निभाते हैं। तो सवाल तो आप पे भी खड़े होंगे ना कि अगर आप राष्ट्रीय दल के संरक्षण में हैं, उस समय जब आपकी सरकार थी तो आप लोगों ने पचासी को स्थानीय मान लिया था।
हम लोग सरकार में भी थे तो हम अपने मुद्दे के साथ थे, सरकार से बाहर भी रहे हैं तो मुद्दे के साथ हैं। हम सरकार चलाना और सरकार में रह कर के अपने मुद्दों पर हमेशा अडिग रहे। उस समय भी हम लोगों ने स्पष्ट तौर पर स्थानीय नीति या तमाम विषयों पर मुखर तरीके से सरकार में रहते हुए भी जोरदार आंदोलन किए थे। हाँ, ये है कि हमारी संख्याएं कम थी जिसके चलते हम निर्णय पूरा नहीं ले पाए। आने वाले दिनों में हम पूरे जनता के समक्ष इस, इस बात को लेकर के जा रहे हैं, स्वाभाविक रूप से निर्णायक भूमिका निभाएंगे।
आपको सत्ता का लोभ था, आरोप लग सकता था, नहीं तो भले ही संख्या कम होता, आप विरोध के स्वरूप में बाहर आ सकते थे।
हमने कब नहीं किया, हमने तो हाउस में बहस में हमेशा
विरोध करना और एक स्टैंड लेना, जैसे अमित महतो ने लिया अपनी पार्टी में, वो कह रहे हैं कि हम पार्टी छोड़ देंगे। क्यों? क्योंकि सरकार जो वादे करके आई थी, जो हमारा पार्टी का मैनिफेस्टो बोलता है, उसके खिलाफ काम कर रही है गठबंधन सरकार। तो आप भी जब बीजेपी के साथ इस राज्य में सरकार में थे और आप विरोध भी दर्ज कर रहे थे, तो आप कहते कि नहीं, अगर आजसू की बात नहीं मानी जाएगी तो हम चले। ऐसा कर सकते थे ना आप, जनता को मैसेज देते कि आप झारखंडी भावना से कभी कंप्रोमाइज नहीं करेंगे।
पहला पहला बात कि हम रणछोड़ नहीं है, हम रणभूमि में लड़ करके भले बलि चढ़ जाए लेकिन रण छोड़ करके भागने वाले नहीं। ये तमाम जो बात कह रहे हैं ना कि सदन छोड़ के बाहर चले जाते या सरकार गिरा देते, सरकार गिराने की बात नहीं बल्कि हम तो जानते थे कि हमारे घसकने से सरकार को कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, लेकिन जिन मुद्दों के लिए सरकार बनी है वो मुद्दा हल होना चाहिए। हमने जोरदार तरीके से रखा है। वह
तो आपको क्या लगता है कि जिस तरीके से आप अब कह रहे हैं कि हम मुख्यमंत्री का पुतला दहन करेंगे, खासकर कोयलांचल इलाका में, लेकिन वहाँ पार्टी का अभी क्या मुद्दा है कि कोयला लूट रहा है, तो आपके कार्यकर्ता, आपके नेता ट्रक का गाड़ी पेपर चेक करने लगते हैं, बोलते ये अराजकता फैलाना चाहती है आजसू। आजसू किस अधिकार से ट्रकों का कागज पत्तर चेक करना चाहती है, कोयला डिपो में जाके छापा मारना चाहती है? कोई तो आदर्श प्रस्तुत करेंगे ना कि अराजकता की स्थिति उत्पन्न करेंगे। कल हर कोई रोड पर खड़ा हो जाएगा और गाड़ी का कागज पत्तर चेक करेगा, बोले ऐसे राज चलता है, ऐसे शासन चलता है।
शासन ऐसा हो जिसमें जिसमें प्रशासन के संरक्षण से बालू लूटे, कोयला लूटे, ऐसा प्रशासन होना चाहिए क्या? और हम कहें कि खजाना खाली है, खजाना किधर जा रहा है उसको दिखाई नहीं देता। हम उसी को तो दिखाने का कि भाई खजाना खाली कहाँ से हो रहा है, इसको दिखाना चाहते हैं। हमारे सांसद महोदय ने उस तरह के कारनामे को दिखाया और इस सांसद के हैसियत से उस सदन में भी इन बातों को उठाएंगे।
लेकिन डीएमओ ने बताया कि वहाँ जिस कोयला डिपो में गाड़ी खड़ी थी उनका सारा कागज पत्तर था, जो ट्रक थे उसकी जांच होगी कोयला की। तो ये इस तरीके का हेबोक क्रिएट करने से कि भाई चोरी का कोयला, चोरी का कोयला, चोरी का कोयला, कोई सबूत तो आप पेश नहीं कर पाए सरकार के पास या आम लोगों के पास कि हाँ ये है सबूत, देखिए कोयला चोरी का या डिपो में कोयला गलत आ रहा है।
अभी ये झांकी है, देखिए आगे पूरा बाकी है, कितना यहाँ चोरी हो रहा है सब कोई जानता है, बालू कैसे चोरी हो रहा है, कोयला चोरी कैसे हो रहा है, वो रोक करके ही दिखा करके प्रमाणित करेंगे।
मतलब आगे भी आप लोग इसी तरीके का काम करेंगे।
पूरे प्रदेश में जो jharkhand के संसाधन का प्रशासनिक संरक्षण में लूट हो रहा है, आजसू पार्टी उसको रोकने का काम करे।
आप भी कहते हैं कि हम खतियान आधारित नियोजन और स्थानीय नीति चाहते हैं, तो पुतला दहन से आगे आजसू क्या करेगी?
अभी तो जनता को जगाना और जनता को गोलबंद करना, इन विषयों को कि भाई इन्होंने ये बात कही थी और कर क्या रहे हैं, इसको जनता जाने।
शुक्रिया। आज जो आजसू की भाषा है वही भाषा अमित महतो भी जेएमएम के बोल रहे हैं, लेकिन आजसू कह रही है कि वो दिखावा है, वो मैदान हम नहीं छोड़ना चाहते, इसलिए सरकार में रह के भी सरकार को आईना दिखाना चाहते हैं। हमारे ऊपर ये आरोप कोई नहीं लगा सकता कि हम सत्ता लोलुपता के चलते इस तरीके का कदम उठाते हैं। और कह रहे हैं कि वाकई में जो खजाना सरकार के खाते में जाना चाहिए, अगर वो निजी खाते में जाएगा तो आजसू यूं ही सड़क पर उतरकर आंदोलन करेगी और हर चीज़ का पेपर मांगेगी, वाजिब पेपर। फैसला आपको करना है कि कौन सच कौन झूठ बोल रहा है, कौन नौटंकी कौन ठीक कर रहा है, ये फैसला आप कीजिए। फिलहाल हमको दीजिए इजाज़त, शुक्रिया।
The Followup.in.
Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.